नमस्कार दोस्तों, Gargi Classes पर आपका स्वागत है। डेटा आज की 8 मार्च 2022 और देख लेते हैं इंडियन एक्सप्रेस की इंपॉर्टेंट न्यूज़ जो अभी हम इस वीडियो में Discuss करेंगे। देखो Explained page पे तीन आर्टिकल्स है, तीनों को हम देखेंगे। पहला आर्टिकल तो रहेगा Stagflation, मतलब इकोनॉमी तो फंसी पड़ी है पर महंगाई बढ़ती चली जा रही है, तो एक तो ये आर्टिकल। दूसरा Jyotirao Phule और Savitribai phule से संबंधित आर्टिकल है, वो जानेंगे। और तीसरा सेंटर स्टेट रिलेशंस को लेकर के आर्टिकल है। तो तीनों आर्टिकल्स को हम देखेंगे, फिर बाद में न्यूज़ पर भी नज़र डाल देंगे। तो फर्स्ट जो आर्टिकल है that is related to oil spike and stagflation. तो आपको पता है अभी क्रूड ऑयल की प्राइसेस 140 डॉलर पर बैरल तक पहुंच गई मंडे को। दूसरा अगर देखें तो दिसंबर 2021 में ये प्राइसेस थी केवल 70 डॉलर, तो डबल प्राइस हो चुकी है इंटरनेशनल मार्केट में। इसके पीछे कारण क्या है? क्योंकि यूनाइटेड स्टेट्स ने अपनी तरफ से, मतलब यूएस ने रशिया पे सैंक्शंस लगा दिए और रशिया जो है वो इंटरनेशनली देखा जाए ना तो सेकंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है ऑयल के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम देखें तो। तो इसका मार्केट जो है ना, रशिया का मार्केट, वो तो हो गया बंद क्योंकि रशियन ऑयल है वो बिक नहीं रहा, और बाकी दूसरे जो कंट्रीज जो प्रोडक्शन कर रहे हैं उनकी डिमांड लगातार बढ़ गई। तो इस केस में रशिया पे सैंक्शंस ने कहीं ना कहीं ये प्राइस राइज में बहुत बड़ा रोल प्ले किया है। अब देखो इम्पैक्ट क्या है इंडिया पे। देखो हमें पता है कि हम जितना ऑयल डिमांड करते हैं ना, हमारे यहाँ पर जितनी लोकल डिमांड है ऑयल को लेकर, उसका 84% तो हम इंपोर्ट करते हैं, समझ रहे हो। तो 84% हम इंपोर्ट कर रहे हैं, तो महंगाई अगर राइज हो रही है इंटरनेशनल मार्केट में, क्रूड ऑयल के प्राइस राइज हो रहे हैं, तो उसका असर हमें सीधा देखने को मिलेगा। ठीक है, इसका मतलब ये है सिंपल सा कि अगर 10% इंक्रीज इंक्रीमेंट देखा जाता है ना crude oil price में, तो ये मान के चलो कि होलसेल प्राइस इन्फ्लेशन है ना वो तो हमारी 0.9% तक बढ़ जाएगी और रिटेल इन्फ्लेशन वो 0.5% तक राइज हो जाती है। तो ये सीधा लिंक है हमारे यहाँ पर, क्योंकि कितना ज़्यादा ट्रांसपोर्टेशन में इसमें यूज़ होता है और ट्रांसपोर्टेशन की कॉस्ट अलग से लगती है, ये आप जानते हो। ऐसे में हायर इन्फ्लेशन तो बनी हुई है, और दूसरी तरफ अगर हम इकोनॉमी की बात करें तो इकोनॉमी में इतना ज़्यादा एक ग्रोथ रेट है वो इतनी ज़्यादा है नहीं। तो इस केस में एक तो इकोनॉमी रुकी पड़ी है, ठीक है, that mean economy है वो स्टेगनेंट है, मतलब फंसी पड़ी है। और दूसरी तरफ अगर हम नज़र डालें तो इकोनॉमी और जो इन्फ्लेशन है वो बहुत राइज हो चुकी है। तो ऐसे में स्टेगनेशन प्लस इन्फ्लेशन दोनों को ऐड कर दो, ऐसे दोनों वर्ड से बना दिया Stagflation, कि भाई इकोनॉमी तो फंसी पड़ी है और जो इन्फ्लेशन है वो लगातार बढ़ रही है। अब आप देखो कि जब प्राइस राइज होती है, जब महंगाई बढ़ती है, तो लोगों के पास में, हमारे जैसे जो लोग हैं, कंज्यूमर्स हैं, इनके पास में पैसा कम बचता है, गुड्स एंड सर्विसेज की डिमांड करने में, क्योंकि सीधी सी बात है हमारे बेसिक नीड्स है ना, रोटी कपड़ा मकान स्वास्थ्य शिक्षा, इसी में पैसा इतना लग जाता है जिसकी हद नहीं है। फिर बाकी बचे हुए जो गुड्स हैं उनकी हम डिमांड करना बंद कर देते हैं। अब सीधी सी बात है जब गुड्स की डिमांड या सर्विसेज की डिमांड एक्स्ट्रा नहीं हो रही है तो नए रोजगार नहीं बन पाएंगे, और रोजगार नहीं बन पाएंगे तो अनएम्प्लॉयमेंट भी राइज होगा, और अनएम्प्लॉयमेंट राइज हो रहा है इसका मतलब सीधी सी बात है इकोनॉमिक एक्टिविटीज इतनी अच्छी है नहीं। तो ये सिचुएशन है ना, ये अभी प्रिवेल कर रही है। तो ऐसा देखो कोविड नाइन्टीन जो है उसकी वजह से तो इफेक्ट आया ही था, अब रही सही में जो बची हुई कसर थी वो इस वॉर ने पूरी कर दी है। इसके आगे अगर हम नज़र डालें तो यहाँ पर यह है कि Stagflation का मतलब क्या होता है, जो मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया कि भाई अगर इन्फ्लेशन, हाई इन्फ्लेशन है मतलब महंगाई बहुत ज़्यादा है और महंगाई जो है वो लंबे समय तक बनी रह रही है, तो ऐसे में सिचुएशन इमर्ज होकर के आ जाती है Stagflation की। क्योंकि Stagflation में इकोनॉमी तो देखो इतनी अच्छी ग्रो करती नहीं है। इन्फ्लेशन जो है वो एक तो होती है ट्रांजिशनरी, एक होती है लॉन्ग टर्म। अब इसमें ट्रांजिशनरी में तो क्या होता है कि हाँ जी कुछ नया डिसरप्शन आया, कुछ नए चेंजेस आए हैं इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ में, इसकी वजह से महंगाई थोड़ी बढ़ गई जो कि कुछ महीने या कुछ आ, दिनों के अंदर अंदर ख़त्म हो जाएगी। पर अभी अगर देखा जाए तो इन्फ्लेशन ऑलरेडी कितना हाई लेवल पे जा रही है, तो ऐसे में परसिस्टेंटली हाई इन्फ्लेशन का बना रहना ही Stagflation का एक साइन है और इकोनॉमी हमारी इतनी अच्छी परफॉर्म कर रही है नहीं। इसके आगे आप देख लो इंडिया जो है वो Stagflation क्या फेस कर रहा है, तो यहाँ पर यही बताया जा रहा है कि नवंबर 2019 में हमारे यहाँ पर जो रिटेल इन्फ्लेशन थी वो बहुत ज़्यादा हाई लेवल तक पहुँच गई थी। उसके पीछे वजह क्या थी कि अनसीजनल रेनफॉल हुआ था। अब हमारे यहाँ पर एराटिक मानसून रहता है, तो 2019 में सही टाइम की बजाय गड़बड़ टाइम पे, मतलब जो मानसून का पैटर्न होता है उसके बजाय रेनफॉल अनसीजनल मैनर में देखने को मिला, इसकी वजह से फसलें हो गई बर्बाद, तो महंगाई बढ़ गई थी, तो वो फूड इन्फ्लेशन राइज हो गई थी। दूसरी तरफ अगर हम देखें तो अभी का जो सिचुएशन है वो 2017 से लेकर अभी तक करंट ट्रेंड अगर देखें तो जीडीपी ग्रोथ रेट हमारी 8% से कम होकर के 3.7%, और इसके लिए तीन बड़ी चीज़ों को, अब तो चार चीज़ों को इम्पैक्ट जाएगा सीधा सीधा अगर आप करंट सिचुएशन को देखें तो। सबसे पहला डिमोनेटाइजेशन, फिर जीएसटी इंप्लीमेंटेशन, फिर तीसरा कोरोना, और अब चौथा ये यूक्रेन रशिया वॉर। इसने भी बहुत ज़्यादा सिचुएशन को एग्जर्बेट किया है इंडिया में अगर हम बात करें तो। फिर ये बात आती है Stagflation की सिचुएशन अभी बन रही है, पहले भी देखो फर्स्ट टाइम Stagflation की सिचुएशन जो थी, या फिर कह सकते हो बेस्ट नॉन केस कि सबसे बढ़िया परिस्थिति कौन सी थी जहां पर हम इसको Stagflation की बात कर सकते हैं, बढ़िया तो नहीं मतलब ज़बरदस्त तरीके से Stagflation देखी गई थी, वो टाइम था 1970s के टाइम पे जब OPEC countries, organisation of petroleum exporting countries, OPEC countries जो कि एक कार्टल है, उन्होंने क्रूड ऑयल सप्लाई को रोक दिया था। और आप देखोगे उस टाइम पे लगभग 70% तक Crude oil price है वो राइज हो गए थे और उसका असर जो था वो डोमेस्टिक इकोनॉमीज़ में देखने को मिला था। ये केवल इंडिया स्पेसिफिक बात नहीं हो रही है, ये उस टाइम पे थ्रू आउट वर्ल्ड, खैर फिलहाल हमारा कंटेक्स्ट इंडिया का है, पर ये हाल अभी इंडिया की अलग अलग बड़ी बड़ी इकोनॉमी, वर्ल्ड की बड़ी बड़ी इकोनॉमीज भी देख रही हैं। ठीक है, इसके अलावा देख सकते हैं कि वर्ल्ड बैंक के chief economist, former former chief economist of World Bank Kaushik Basu, उन्होंने भी यही कहा है कि वाकई में अभी जो इंडिया में सिचुएशन है वो Stagflation की दिख रही है। बाकी एक दो एक्सपर्ट्स ऐसे भी हैं कि ऐसा कुछ है नहीं, पर वही चीज़ है, अगर हम डेटा को एनालाइज करें तो उसमें इन्फ्लेशन जो है वो अभी तो बढ़ने का स्कोप और है। जैसे कि यहाँ पर बताया जा रहा है कि अभी जिस तरीके का ट्रेंड देखने को मिल रहा है, है ना, उस ट्रेंड में ये लगता है कि 2022 के अंत तक लगभग एक सौ पचासी डॉलर पर बैरल के हिसाब से crude oil price हो सकती है, जिसका नुकसान लॉन्ग टर्म में हमें उठाना पड़ सकता है। तो इस केस में क्या है, बोला ये मुश्किलें हमें पैदा करेंगी। ठीक है, दूसरा अगर देखें, रतिन रॉय मैनेजिंग डायरेक्टर हैं ओडीआई ग्लोबल थिंक टैंक के, लंदन बेस्ड हैं उनका, और इसके अलावा वो फॉर्मर उन्होंने डायरेक्शन भी दी है, मतलब अलग इंस्टीट्यूशन में कह सकते हैं ना कि वाकई में एक अच्छी लेवल पे इंडिविजुअल हैं ये रतिन रॉय। इनका ये कहना है कि जी Stagflation कुछ नहीं है, ये कोविड की डिस्ट्रप्शन की वजह से कुछ दिनों के अंदर रिकवर हो जाएगा, पर जो सिचुएशन निकल के आ रही है उसमें तो हमें कुछ ना कुछ Stagflation के ऊपर भी डाउट जाता है, ये चीज़ यहाँ पे बताई जा रही है। इसके आगे अगर देखा जाए तो अभी जो परिस्थितियाँ बनी हुई है कि Stagflation में क्या-क्या होता है, तो उसको हम थोड़ा समझें तो एक तो देखते हैं अनएम्प्लॉयमेंट, अनएम्प्लॉयमेंट बेरोजगारी अभी बहुत हद तक चल रही है, आपको पता है, ठीक है। और इसके अलावा अनएम्प्लॉयमेंट का जो जो क्राइसिस है वो एक्यूट है, that means इसी पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम में देखें तो बहुत कम बेरोजगार क्रिएट हो पा रहे हैं। इन्फ्लेशन, महंगाई आप देख सकते हो कितनी ज़्यादा है, डिमांड है वो इतनी ज़्यादा राइज हो नहीं रही है। वैसे नॉर्मल कंडीशन में देखा जाए ना तो मैं अगर इकोनॉमी अच्छी कंडीशन में नहीं चल रही होती है तो डिमांड रुकी हुई रहती है, है ना। पर हमारी तो इकोनॉमी भी मतलब मंदी का सिचुएशन रहता है ना, तब एक परिस्थिति बनती है इस तरीके की। पर अभी तो मंदी, इकोनॉमी भी प्रोग्रेस नहीं कर रही और महंगाई भी बढ़ रही है, तो ये सिचुएशन थोड़ी सी थोड़ी ट्रिकी हो जाती है। मतलब क्या होता है देखो कि अगर इकोनॉमी अच्छा परफॉर्म नहीं कर रही है इसका मतलब डिमांड नहीं है, डिमांड कम है, पर डिमांड कम है इसका मतलब तो इन्फ्लेशन की कोई स्कोप ही नहीं बनता, ठीक है। पर यहाँ पर परिस्थिति क्या है, इकोनॉमी भी नहीं प्रोग्रेस कर रही है इतनी स्पीड से, पर दूसरी तरफ अगर देखें तो डिमांड जो है वो भी इतनी नहीं है पर इन्फ्लेशन ज़्यादा है, इसका मतलब सप्लाई साइड की वजह से ये प्रॉब्लम हो रही है और यही क्रूड ऑयल का मेन रोल यहाँ पर आ जाता है, ठीक है ना। अब देखने वाली बात है नियर फ्यूचर में हम कैसे इस Stagflation वाली सिचुएशन से बाहर निकलते हैं, ठीक है ना। तो ये पूरी परिस्थिति हमने समझी, आगे चलते हैं।
फिर नेक्स्ट आर्टिकल है legacy of Savitribai and Jyotirao Phule. देखो बेसिकली अभी क्या एक कंट्रोवर्सी राइज हो गई जब महाराष्ट्र के गवर्नर, अभी करंट वहाँ के गवर्नर हैं, यहाँ पर आप देख सकते हो भगत सिंह कोश्यारी, तो उन्होंने क्या एक इस तरीके का स्टेटमेंट दे दिया कि सावित्रीबाई और Jyotirao Phule की जब शादी हुई थी तब Jyotirao Phule की उम्र तेरह साल थी और सावित्रीबाई की केवल दस साल थी। तो बोला आज हम चाइल्ड मैरिज को कैसे डिस्कार्ड कर सकते हैं, तो इस तरीके की बातें इन्होंने बोली। तो इस बात को लेकर के महाराष्ट्र के जो डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर हैं अजीत पवार, उन्होंने नरेंद्र मोदी को जो प्राइम मिनिस्टर हैं उनको एड्रेस करते हुए कहा जब पुणे मेट्रो का इनॉग्रेशन हो रहा था कि सर ऐसी ऐसी बात है कि जो अनबायस्ड मैनर में जो नॉन पॉलिटिकल पोस्ट पे अपॉइंटेड इंडिविजुअल्स हैं वो इस तरीके के स्टेटमेंट देते हैं जो कि महाराष्ट्र के लिए अनएक्सेप्टेबल है। तो इस पॉइंट के चलते Savitribai phule और Jyotirao Phule इनकी रेलेवेंस हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बन जाती है। ठीक है, तो सबसे पहले हम देखते हैं Jyotirao Phule या फुलेज का वर्क क्या था, दोनों जो हस्बैंड वाइफ थे इनका। देखो महात्मा Jyotirao Phule और Savitribai phule जो हैं इन्होंने अपनी तरफ से वुमेन एजुकेशन के लिए पाथ ब्रेकिंग एफर्ट्स लगाए थे कि कैसे भी करके वुमेन एम्पावरमेंट लाया जाए औरतों के अधिकारों के लिए, और साथ में जो कास्ट बेस्ड या जेंडर बेस्ड जो सोसाइटी में डिस्क्रिमिनेशन था उसको ख़त्म करने के लिए इन्होंने फाइट की थी। Jyotirao Phule ने अपनी पत्नी Savitribai phule को एजुकेशन दी पहले घर पर, और फिर उसके बाद में उनको ट्रेनिंग दी कि आप जो है एक टीचर बनो और साथ में और भी दूसरी जो औरतें हैं समाज की उनको आप एम्पावर करो। आप देखो 1848 में जब इनकी उम्र Jyotirao Phule जी की तो 21 थी और इधर आप Savitribai phule जी की 18 साल थी, तब उन्होंने पुणे में एक स्कूल शुरू की लड़कियों के लिए। उसमें शूद्र भी पढ़ सकते थे, अति शूद्र भी पढ़ सकते थे। पुणे में वो स्कूल उन्होंने ओपन की। आज पहले पूना था, अभी पुणे नाम हो गया उसका। 1853 में उन्होंने एक सेंटर ओपन किया जिसका नाम था, यहाँ पर देखो, बाल हत्या प्रतिबंधक गृह। इसमें प्रोविजन क्या क्या किए थे, एक तो सेंटर हो गया क्या प्रेग्नेंट विडोज के लिए, जो विधवा औरतें जो कि प्रेग्नेंट थी उनके प्रोटेक्शन के लिए, और साथ में जो फिटिसाइड हुआ करता था, इन्फेंटिसाइड जो होता था उसकी प्रिवेंशन, जैसे कि किसी भी छोटे बच्चे की हत्या ना हो, ठीक है, कैसे भी बचाया जा सके उनके लिए। तो आप देखो कितना ज़्यादा सोशल वर्क इन्होंने किया था। इसके आगे Jyotirao Phule एटीन एक रिफॉर्मिस्ट थे अपने आप में। इसके अलावा Jyotirao Phule ने 1873 की बात है, उन्होंने सत्य शोधक समाज, ट्रुथ सीकर सोसाइटी भी स्टैब्लिश की, जिसमें काम क्या था कि सोसाइटी में जो भी कह सकते हैं ना सोशल एविल्स जो थे ट्रेडिशन के नाम पे जो चल रहे थे उनको रोकना। जैसे शादियों में बहुत खर्चा करना उसको रोकने की बात की, इंटरकास्ट मैरिजेस को प्रमोट करने की बात की जिससे कि सोसाइटी में डिस्क्रिमिनेशंस कम हो सके, चाइल्ड मैरिज को रोकने की उन्होंने बात की और विडो रीमैरिज को प्रमोट किया। ये कुछ ऐसे काम थे जिन्होंने उन्होंने ग्राउंड लेवल पे एफर्ट्स लगाए। ज्योतिराव और सावित्री दोनों हस्बैंड वाइफ की अगर बात करें तो इनके खुद के तो देखो कोई बायोलॉजिकल बच्चा था नहीं, पर इन्होंने एक विडो के एक बच्चे को अडॉप्ट किया था जिसका नाम था यशवंत राव। फिर ये डॉक्टर बने यशवंत राव और इन्होंने फिर बाद में जो ब्यूबोनिक प्लेग आउटब्रेक हुआ था ना नाइनटीन सेंचुरी के एंड में, तब उस टाइम पर इन्होंने एज ए डॉक्टर बहुत अच्छा काम किया था। अब ये जो पूरा आउटब्रेक हुआ वो हमने पहले देख ही लिया कि क्या अभी निकल के आ रहा है कि भाई 1840 के टाइम पे शादी हुई थी Jyotirao Phule और Savitribai phule की, तो उस टाइम पर चाइल्ड मैरिज बहुत ज़्यादा प्रेवलेंट थी। पहली चीज़ तो आप किस टाइम की बात कर रहे हो, दूसरी चीज़ उस टाइम पर उनकी शादी कर दी गई थी तब वो छोटे थे, पर उनको जब जागरूकता आई तो उन्होंने चाइल्ड मैरिज को प्रोटेक्ट करने या प्रिवेंट करने की बात की थी, इवन विडो रीमैरिज को प्रमोट किया। तो ऐसे में आज के टाइम पे जब हमें पूरी इन्फॉर्मेशन पता है तो इस तरीके के स्टेटमेंट जो हैं वो गवर्नर जैसी पोस्ट पे बैठे हुए इंडिविजुअल के द्वारा नहीं देनी चाहिए। ये बात कन्वे की गई जो महाराष्ट्र के डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर हैं उनके द्वारा प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी को। ठीक है, आगे चलते हैं। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो देखो रिलेटेड है सेंटर State relation में जो भी फ्रैक्शंस हैं उससे संबंधित। खैर पिछले आर्टिकल की एक बात बोलूँ मैं, Jyotirao Phule और Savitribai phule के बारे में थोड़ा और डिटेल गेन करना आप, ठीक है, क्योंकि उन पे क्वेश्चंस बन सकते हैं विदाउट एनी डाउट। ठीक है, मेंस में भी आ सकता है, मेंस में तो सोशल रिफॉर्मिस्ट में नाम आ जाएगा उनका, सीधी सी बात है। और आप देख सकते हो प्रीलिम्स में अगर देखें तो उन पर सीधा क्वेश्चन आ सकता है। ठीक है, सत्यशोधक समाज किसने स्टार्ट किया या फिर उनके बारे में पूरी डिटेल, थोड़ी माइन्यूट डिटेल और देख लेना। ठीक है, खैर अब देखते हैं सेंटर स्टेट फ्रिक्शन अभी फिलहाल क्यों ये अभी हाईलाइट हो रहा है। देखो अभी नॉन बीजेपी की सरकार चल रही है सेंट्रल गवर्नमेंट और में, और नॉन बीजेपी रूल जितने भी स्टेट हैं वहाँ पर एक पहल चलाई जा रही है ममता बनर्जी जो कि तृणमूल कांग्रेस की लीडर हैं और चीफ मिनिस्टर हैं वेस्ट बंगाल की, तो उन्होंने ये मुहिम चलाई है कि जहाँ पर भी बीजेपी के एंटी रूल चल रहा है जिन जिन स्टेट्स में, उन सबको साथ में मिल करके और सरकार को इस चीज़ के लिए अकाउंटेबल ठहराना चाहिए कैसे भी करके कि जो भी कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस हैं उन कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस को वहाँ पर ब्रीच क्यों किया जा रहा है। चाहे फिर वो मुद्दा आ जाए तो फाइनेंशियल ऑटोनॉमी है स्टेट्स की उसको लेकर के, या फिर अभी जो IAS आईपीएस ऑफिसर्स की जो डेपुटेशन के लिए उनको डिप्लॉय करना होता है सेंट्रल गवर्नमेंट के अंडर, उन रूल्स को लेकर के। तो ऐसे में देखो कि ये सिचुएशन कोई पहली बार नहीं है। आज के 30-40 साल पहले की अगर बात देखें ना, जब इंदिरा गांधी की सरकार चल रही थी, एग्जैक्टली ऐसा ही कुछ सिनेरियो था। बस फ़र्क इतना सा है कि उस टाइम पर रूलिंग कांग्रेस हुआ करती थी और बीजेपी या जनसंघ जैसी जो पार्टीज थी, मतलब बीजेपी की जो प्रेडिसेसर, ठीक है, जनसंघ, वो ओपोजिशन में बैठा करते थे। तो इन्होंने मिलकर के अपनी तरफ से कांग्रेस को घेरने की कोशिशें की थी। वक्त वक्त का खेल है। खैर आगे देखें तो अभी चीफ मिनिस्टर्स हैं, उन्होंने अपनी तरफ से किया था। अब आप देखो 1969, आज तो चलो ठीक है कि तमिलनाडु में जो डीएमके की सरकार है उसमें चीफ मिनिस्टर स्टालिन है, ठीक है, और स्टालिन <clears throat> सॉरी स्टालिन के पिताजी, ठीक है, एम करुणानिधि, वो उस टाइम पे चीफ मिनिस्टर हुआ करते थे, कहाँ के, तमिलनाडु के। तो उन्होंने इंदिरा गांधी को काउंटर करने के लिए नॉन कांग्रेस रूलिंग जितने भी पार्टीज थी उनके साथ में मिलकर के और एफर्ट्स लगाए थे कि भाई सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वो कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस का ब्रीच कर रही है, स्टेट्स की ऑटोनॉमी को कम करने के एफर्ट्स कर रही है। तो इसमें देखो आप, उन्होंने अपनी तरफ से पीवी राजमन्नार कमेटी कॉन्स्टिट्यूट की गई थी। आपने सेंटर State relation वाला चैप्टर अगर तक, अभी तक नहीं पढ़ा है ना तो ज़रूर पढ़ो, वो चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है। उसमें पुंछी कमीशन की रिकमेंडेशन भी है पर वो अभी तक इंप्लीमेंट नहीं हुई है। इसके अलावा सरकारिया कमीशन, पीवी राजमन्नार कमीशन, ठीक है, या फिर एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म कमीशन जो फर्स्ट आया था मोरारजी देसाई की लीडरशिप में, ठीक है, उनकी नाम पे वो ही थे, मतलब एआरसी के उस टाइम पे चेयर चेयरपर्सन। तो इस तरीके से आप सेंटर State रिलेशंस के बारे में एक बार रिवाइज करोगे तो उसी में पीवी राजमन्नार कमेटी का नाम भी आता है, जो कि उस टाइम पर जब ये कॉन्स्टिट्यूट की गई थी ना कमेटी, उस टाइम पर डीएमके की गवर्नमेंट चल रही थी तमिलनाडु में, उन्होंने ये बनाया था, जिसमें काम क्या था कि इंटर स्टेट काउंसिल स्टैब्लिश कर ली जाए, ये इन इस कमेटी ने रिकमेंडेशन दिया, क्योंकि सेंटर State relation से रिलेटेड है और इंटर स्टेट काउंसिल का प्रोविजन जो है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 263 में दिया हुआ है। और वो आप देखोगे बैक टू बैक डिमांड की जा रही थी अलग अलग स्टेट गवर्नमेंट्स के द्वारा, बहुत सारी मतलब इन कमिटीज़ ने भी अपनी तरफ से बात बोली कि स्टेट्स को भी से मिलेगा ना कि हाँ अपनी बात रख पाएंगे, तब जाकर के एक प्रॉपर फेडरेशन का होगा सिस्टम हमारे यहाँ पर। फिर भी आप देखो कि हमारे यहाँ पर जो इंटर स्टेट काउंसिल है वो स्टैब्लिश हुई थी 1990 में, क्योंकि टू था ये जो स्टेटमेंट है इसका आर्टिकल 263 ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का, उसमें ये कि प्रेसिडेंट को जब ये लगे कि वाकई में पब्लिक इंटरेस्ट में एक ऐसी बॉडी को कॉन्स्टिट्यूट करना जरूरी है जिसमें कि सेंटर और स्टेट दोनों मिलकर के काम करें, तो ऐसे में 1990 में आते हुए फिर बाद में इंटर स्टेट काउंसिल स्टैब्लिश होती है। और वो 1990 में भी क्यों हुई उसका कारण मैं आपको बता देता हूँ, क्योंकि इस टाइम पर कोalition गवर्नमेंट थी और ये वो टाइम था जब अलग अलग स्टेट्स में जो इमर्ज हो रही थी रीजनल पार्टीज, छोटी छोटी रीजनल पार्टीज, उनकी पकड़ बन गई थी यहाँ पर, ठीक है, तो उनकी डिमांड पे फिर ये इंटर स्टेट काउंसिल स्टैब्लिश कर दी जाती है। फिर आप देखो ये इंटर स्टेट, ये हो गया सिनेरियो इंटर स्टेट काउंसिल का ये सारा। आप देखो 1983 में सरकार चल रही थी, किसकी चल रही थी, इंदिरा गांधी जी की सरकार थी, ठीक है। तो उन्होंने अपनी तरफ से लगभग आठ स्टेट्स में गवर्नमेंट्स को डिस्कार्ड कर दिया था, स्क्रैप कर दिया था, ठीक है। तो तब जाकर के वहाँ पर कर्नाटका, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, पौंडीचेरी, यहाँ के जो साउथ इंडियन स्टेट्स के जो सीएम्स थे, जो लीडर्स थे, उन्होंने मिलकर के ये टारगेट कर लिया था कि इंदिरा गांधी के खिलाफ में मुहिम चलानी है। और ये कहना था कि ये जो प्रोविज़न जिस तरीके से डिसमिस किया गया था ना, आठ नहीं नौ स्टेट गवर्नमेंट्स को डिसमिस किया था 1983 में इंदिरा गांधी जी ने, तो बोले ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। और कॉन्स्टिट्यूशन एक्सपर्ट ग्रैनविल ऑस्टिन, उन्होंने भी कहा था कि ये 1983 का जो ये इंसिडेंट है जिसमें कि नो स्टेट्स की गवर्नमेंट्स को स्क्रैप किया गया था उस टाइम की सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा, ये कॉन्स्टिट्यूशनल रिवॉल्ट है, यहाँ तक का नाम दे दिया गया था। तो ये नाम बड़ा इंपॉर्टेंट हो गया, पूछा जा सकता है भाई, कम से कम पॉलिटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से तो देख ही लेना आप, ठीक है। कॉन्स्टिट्यूशनल रिवॉल्ट 1983 किसने किसको कैसे कहा था, ये सारी चीज़ें आपके सामने हो चुकी है क्लियर। अब आप देखो धीरे धीरे टाइम बीतता है और आज परिस्थितियां उल्टी हो चुकी हैं कि कांग्रेस के पास में इतनी सीट्स हैं नहीं, पावर में है बीजेपी और अगेंस्ट में है दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज। अब वो मिलकर के बीजेपी को काउंटर करना चाह रही है, ठीक है। अब यही चीज़ आ जाती है फिर, ठीक है, टाइम के साथ में सिचुएशन बदल गई, वही है अब सारा, ठीक है। बाकी तो मेन मेन, अच्छा एक गवर्नर को लेकर के भी बहुत ज़्यादा आपको पता है इशू आता है। अच्छा एक काम करो आप, टू द पॉइंट आंसर देना आपको कि सेंटर और स्टेट के बीच में जो भी कॉन्फ्लिक्ट्स आते हैं, सेंटर स्टेट्स के बीच में, उन कॉन्फ्लिक्ट्स में क्या-क्या मेन हाईलाइटिंग पॉइंट्स हैं, उन बुलेट पॉइंट्स को बता दो आप कि ये थोड़े से ऐसे मुद्दे हैं जिनके ऊपर एक दूसरे की टांग खिंचाई होती रहती है सेंटर स्टेट के बीच में, ठीक है, वो आप बताओगे। आगे चलते हैं, फ्रंट पेज पे अगर नज़र डालें तो देखो सीधी सी है, पीएम हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने पुतिन से बात की और कहा कि जेलेंस्की से बातचीत करो, और साथ में ये भी है कि हमारे जो इंडियंस अभी भी फंसे पड़े हैं उनको कैसे भी निकाला जा सके। ये चल रहा है, एग्जिट पोल आया है, इससे हमें कोई इतना मतलब है नहीं, बस ये है कि मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट के हिसाब से एग्जिट पोल कब रिलीज़ हो सकते हैं आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता दो, चलो ठीक है। इसके आगे अगर हम देखें, रुपया है वो क्रैश कर रहा है लगातार, क्योंकि सीधी सी बात है लगातार जो है इन्वेस्टमेंट, फॉरेन इन्वेस्टमेंट वो पुल आउट किया जा रहा है इंडियन मार्केट से, और क्रूड ऑयल है वो लगातार बढ़ ही रहा है, देख लिया हमने। दूसरा अगर देखें इधर कि रशिया के साथ में रिलेशनशिप जिस तरीके की अभी चल रही है, चाइना के साथ में रिलेशनशिप की बात करें तो इंडिया ने तो एक ही चीज़ की, हम वार्म रिलेशन चाहते हैं, हम फालतू खींचतान नहीं चाहते हैं, तो इतनी कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ है नहीं यहाँ पे। इसके आगे अगर नज़र डालें, नेक्स्ट है यहाँ पर कि लगभग तेरह राज्यसभा सीट्स के लिए इकतीस मार्च को इलेक्शन होने वाले हैं, ठीक है। तो राज्यसभा के बारे में आपको पता होना चाहिए कि हमारे यहाँ पर हर दो साल में वन थर्ड जो सीट्स होती है ना वो फिल होती रहती है, ठीक है। मतलब वन थर्ड का तो शुरुआत में था, पर अभी बीच में थोड़ा सिस्टम ऐसे हो गया कि छः साल का टेन्योर जैसे ही कंप्लीट होता है उसके बाद में इनडायरेक्ट इलेक्शन होते हैं राज्यसभा मेंबर्स के। अब राज्यसभा के नाम से आपको पता ही है कि वो राज्य, राज्यसभा मतलब राज्यों के रिप्रेजेंटेटिव्स, तो राज्यसभा में जो एमपीज बैठते हैं ना उनका इलेक्शन में पार्टिसिपेशन रहता है स्टेट गवर्नमेंट में, जो स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली होती है वहाँ। जैसे अगर आप हरियाणा से हो या फिर मान लो यूपी से हो तो वहाँ पर जो इलेक्टेड एमपीज हैं उनका रोल होगा वहाँ पर पार्टिसिपेशन जब भी वहाँ पर इलेक्शन होते हैं, ठीक है। तो अब आपको करना क्या है, राज्यसभा जो पोर्शन है उसमें राज्यसभा में एमपीज़ के इलेक्शन की बात थोड़ा सा आप पढ़ोगे। इसमें मेन जो प्रिंसिपल है वो proportional representation by means of single transferable vote, ठीक है ना। तो ये कॉन्सेप्ट यूज़ होता है इसमें, ठीक है ना। तो इसमें हमारे यहाँ पर इनडायरेक्ट रिप्रेजेंटेशन है बेसिकली राज्यसभा में जो भी एमपीज जाते हैं, क्योंकि हमने इलेक्ट किया किसको, एमएलएज को, और उन एमएलएज ने इलेक्ट कर दिया किसको, जो एमपीज हैं राज्यसभा में जो लोग बैठ रहे हैं वो। तो बेसिकली इसमें तो इतनी कोई डिटेल है नहीं, फैक्चुअल चीज़ें हैं वो काम की नहीं हमारी, हमें चाहिए प्रिंसिपल वाली चीज़ें। तो ऐसे में पार्लियामेंट वाला जो चैप्टर है ना उसको रिवाइज कर लेना एक बार, जिसमें लोकसभा राज्यसभा दोनों आ जाएंगी, और राज्यसभा में जो इलेक्शन का प्रोसीजर होता है वो आप ज़रूर एक बार देख लोगे, ठीक है। इसके आगे अगर देखें, एक क्वेश्चन मैंने पूछा था कि अगर बजट पारित होता है पार्लियामेंट में तो उसमें सुप्रीमेसी किसकी आएगी। तो देखो यहाँ पर हमारे यहाँ पर सुप्रीम दो ही है, ठीक है, एक तो हो जाती है पार्लियामेंट, एक होता है सुप्रीम होती है जुडिशरी। तो जुडिशरी का तो उसमें मैंने ऑप्शन दिया नहीं था आपको, तो जुडिशरी का बजट से इतना कोई लेन देन होता नहीं है। तो वहाँ पर सुप्रीमेसी आएगी पार्लियामेंट की, क्योंकि अल्टीमेटली जो वोटिंग हुई है वो किसने की है, पार्लियामेंट में। अब कुछ लोगों ने बोला सर फाइनेंस मिनिस्टर क्योंकि वो इंट्रोड्यूस करते हैं, जी फाइनेंस मिनिस्टर से ऊपर तो प्राइम मिनिस्टर हैं, और प्राइम मिनिस्टर कभी सुप्रीम हो सकते हैं तो फिर तो इसका मतलब ऑटोक्रेट हो गया, फिर ऑटोक्रेट ऑटोक्रेसी हो गई हमारे हमारे देश में, तो कहाँ डेमोक्रेसी रही। तो प्राइम मिनिस्टर सुप्रीम नहीं हो सकते। दूसरा फिर आ जाता है कौन, प्रेसिडेंट। तो भाई बात ऐसी है कि प्रेसिडेंट ने तो इंट्रोड्यूस करने के लिए बोल दिया, पर प्रेसिडेंट की भी बात तब तक ही मानी जाएगी जब तक पार्लियामेंट अप्रूवल दे, है कि नहीं। तो अल्टीमेटली जो सुप्रीम, जो सुपीरियरिटी जो आ रही है ना निकल के, वो आ रही है पार्लियामेंट की। तो ये थोड़ा सा आप ध्यान रखें, ठीक है। इसके आगे अगर देखें, इकोनॉमी पेज पे एक न्यूज़ तो देखो बैक टू बैक आ रही थी, ठीक है। अब जहां तक है कंक्लूडिंग सी न्यूज़ है ये, ये कि भारत पे में जो को फाउंडर थे, ठीक है, को फाउंडर कौन, ग्रोवर, अभी नाम आएगा पूरा, ठीक है। ग्रोवर ने फॉल्स नैरेटिव क्रिएट किया, और वो फॉल्स नैरेटिव क्रिएट करने के बाद में जो बोर्ड ऑफ गवर्नर गवर्नर थे ना, उन्होंने एक गवर्नेंस को अपहेल्ड किया है, मतलब अच्छी व्यवस्था को बनाए रखने की एफर्ट लगाए हैं। तो बेसिकली पॉइंट क्या है यहाँ पर कि भारत पे कंपनी में कुछ इस तरीके की एक्टिविटीज़ देखने को मिली जिसमें जो को फाउंडर है भारत पे के, ठीक है, कंपनी के, वो है अश्नीर ग्रोवर। उन्होंने इस तरीके अपनी पोजीशन का गलत फ़ायदा उठाते हुए ये कहा कि भाई हमारे हमारे प्लेटफॉर्म पर एनुअली अगर देखें तो टोटल पेमेंट वॉल्यूम जो है वो लगभग 16 बिलियन डॉलर तक पहुंच गया। इसका मतलब हो गया, आप इसको फिगर को अगर कन्वर्ट करो तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि भारत पे पे लगभग 1.2 लाख करोड़ रुपए का एनुअल ट्रांजैक्शन होने लग गया। बोला हमारा इतना पेमेंट वॉल्यूम आ चुका है। तो ये एक तरीके से लोगों के साथ में खिलवाड़ करने का तरीका था जिससे कि वो इन्वेस्टमेंट अट्रैक्ट कर सके या खुद के फ़ायदे के लिए कुछ एक्टिविटीज़ को कंडक्ट कर सके। तो ऐसे में भारत पे में ही आप देख सकते हो दूसरे मतलब को फाउंडर जो थे अश्नीर ग्रोवर ने जो किया वो तो किया ही, उसके अलावा उनके साथी दूसरे यहाँ पर देख सकते हो शाश्वत नकर्णी, उन्होंने एक ईमेल लिख दिया एम्प्लॉयज़ को कि भाई ऐसे ऐसे करके आपके फाउंडर है ना वो ऐसे गड़बड़ियाँ कर रहे हैं, झूठ फैला रहे हैं कि हमारी कंपनी में इतने वॉल्यूम में ट्रांजैक्शन या इतना पेमेंट का वॉल्यूम हम अचीव कर चुके हैं। तो ये चीज़ कहीं ना कहीं एक गलत नैरेटिव क्रिएट करने की कोशिश है। तो ये अपने आप में गवर्नेंस के खिलाफ में, कॉरपोरेट गवर्नेंस के खिलाफ में जाता हुआ दिखाई देता है। तो जो एथिक्स का पेपर है ना, जीएस पेपर फोर, उसमें कॉरपोरेट गवर्नेंस से रिलेटेड एक टॉपिक है, उसमें ये एक एग्जाम्पल आपका ऐड हो गया कि रिसेंटली अगर भारत पे का केस हम देखें तो उस केस में जो फाउंडर्स हैं उन्होंने भी अपनी तरफ से गलत नैरेटिव क्रिएट करने के एफर्ट्स किए और उसके चलते अच्छी गवर्नेंस को, गुड गवर्नेंस इन कॉरपोरेट को प्रमोट करने के लिए दूसरे को फाउंडर जिनका नाम है शाश्वत नकर्णी, उन्होंने अपने एम्प्लॉयज़ के साथ में सीधा ट्रांसपेरेंट मैनर में सीधी बात की कि भाई आपके फाउंडर जो हैं वो गड़बड़ कर रहे हैं, तो आपके हाथ में बहुत कुछ है कुछ डिसीजन लेने का। तो ये जो चीज़ है ना, ये कॉरपोरेट गवर्नेंस में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाली है आने वाले टाइम पे, क्योंकि फॉल्स नैरेटिव क्रिएट करके क्या होता है, एक डूबती हुई कंपनी को अगर आप उठती हुई कंपनी बता करके लोगों को इन्वेस्ट करा लो या फिर उनके साथ में चीटिंग कर दो लॉन्ग टर्म में, तो वो अच्छी बात नहीं रहती है, ठीक है ना। और आज आप देख सकते हो कि हम कैसे कॉरपोरेट वर्ल्ड कितना ज़्यादा रोल प्ले करने लग गया है। तो वहाँ पर एम्प्लॉयज़ का और जो इन्वेस्टर्स हैं उनके इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करना एक अपने आप में जिम्मेदारी बनती है। इसीलिए तो कॉरपोरेट गवर्नेंस के लिए बोर्ड ऑफ गवर्नर्स को अपॉइंट किया जाता है, जिसमें एम्प्लॉयज़ के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए इंडिपेंडेंट गवर्नर्स भी अपॉइंट होते हैं। मतलब जो डिसीजन लिए जाते हैं वो कोई एक कंपनी के द्वारा, कंपनी का कोई हेड है उसके द्वारा नहीं लिया जाता। फॉर एग्जांपल अगर हम इस पर्टिकुलर केस की बात करें तो यहाँ पर ग्रोवर साहब अकेले डिसीजन नहीं ले सकते हैं, यहाँ पर पूरा ग्रुप ऑफ गवर्नर्स बैठता है, पूरा वो बात डिस्कस करते हैं, डिबेट करते हैं कि हाँ जी कौन सी बात को हम कितना आगे बढ़ा सकते हैं, किसमें कितना फ़ायदा है, एम्प्लॉयज़ को कितना फ़ायदा है, कंपनी को कितना फ़ायदा है। केवल जो मेन प्रोमोटर है या फाउंडर है उसकी बात नहीं चलने वाली है, यहाँ पर सब लोगों को बराबरी का सा अधिकार मिलता है। तो ऐसे में फाउंडर साहब ने गड़बड़ की तो दूसरे फाउंडर ने वहाँ पर ऑब्जेक्शन कर दिया कि भाई ये बात तो गलत है, एम्प्लॉयज़ के साथ चीटिंग हो जाएगी लॉन्ग टर्म में, ठीक है। तो ऐसे में इन्होंने फिर बाद में ये एक विसल ब्लोइंग कर दी, या ये कह दो कि अपने तरीके से कि कॉरपोरेट गवर्नेंस में गुड कॉरपोरेट गवर्नेंस को प्रमोट करने का यहाँ पर एक एग्जाम्पल रखा है, ठीक है ना। और गड़बड़ किसने की थी, वो ग्रोवर साहब ने की है, अश्नीर ग्रोवर ने। इसके आगे अगर देखें, ऐसे में अगर सिंपल वे में समझो तो मान लो कि कोई कंपनी है एक्स वाई जेड, इस कंपनी को स्टैब्लिश किया किसी किन किन्हीं दो लोगों ने या तीन लोगों ने मिलकर। उस कंपनी में उन्होंने बहुत मेहनत की, आज उनका अच्छा खासा प्लेटफॉर्म तैयार हो गया। अब क्या करेंगे कि वो अपने बिजनेस को और एक्सपेंड करना चाहेंगे, तो उसके लिए क्या करते हैं, मार्केट में अपनी तरफ से उसके I P Os launch कर देते हैं, ठीक है। अपनी तरफ से मार्केट में उतर गई वो कंपनी। अब मार्केट में उतरेगी तो लोग वहाँ पर इन्वेस्ट करेंगे कि नहीं। अब जो इन्वेस्टर्स हैं, एक तो वो, दूसरा, कितने ही लोग उस कंपनी में काम करने के लिए भी आएंगे तो उनकी भी ज़िंदगी उस कंपनी से जुड़ गई, तो वो हो गए एम्प्लॉयज़। तो इन इन्वेस्टर्स के और एम्प्लॉयज़ के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करना भी एक जिम्मेदारी का काम हुआ कि नहीं। तो केवल ये तीन जने ही ये डिसाइड कर लें कि हाँ कंपनी का फ्यूचर क्या होगा, जबकि बहुतों ने इन्वेस्ट भी कर दिया, बहुत लोग जॉब भी कर रहे हैं, तो ये चीज़ कहीं ना कहीं गड़बड़ हो जाती है। ये सेंट्रलाइजेशन हो गया। अब इस केस में ये जो एम्प्लॉयज़ हैं या इन्वेस्टर्स हैं, इनके इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए कुछ इंडिविजुअल्स को अपॉइंट किया जाता है और वो इंडिविजुअल्स इन फाउंडर्स के इक्विवेलेंट ही बैठते हैं। ठीक है, आ जाओ जी डिस्कशन कर लो प्रॉपर कि कहाँ पर क्या काम होगा, जिससे क्या होगा, इन्वेस्टर्स का इंटरेस्ट भी प्रोटेक्ट हो गया, एम्प्लॉयज़ का भी हो गया। तो यही तो एक गवर्नेंस का एग्जाम्पल आ गया ना कि एक एक्स वाई जेड कंपनी को स्टैब्लिश करने वाले एक इंडिविजुअल ने कुछ गड़बड़ियाँ की तो दूसरे ने ऑब्जेक्ट कर दिया, और उसका फ़ायदा क्या हुआ कि कंपनी में, कंपनी का एक जो डिफेमेशन हो सकता था उसको बचाने में एक पॉसिबिलिटी दिख गई। ठीक है ना। तो ये अपने आप में कॉर्पोरेट गवर्नेंस में अच्छी बात है कि इस तरीके से आप एम्प्लॉयज़ का और जो इन्वेस्टर्स हैं उनका इंटरेस्ट जब तक प्रोटेक्ट नहीं करोगे तो फिर बाद में कैसे ग्रो करोगे। और वैसे वो कंपनी कोई अब, अब देखो तो आ, ये अश्नीर ग्रोवर हैं, उनके स्टेक्स कितने इस कंपनी में, अगस्त 2021 की बात है, केवल 9.5%। अब आप सोचो कि 100% में से केवल 10% भी स्टेक्स नहीं है उस इंडिविजुअल के और वो डिसीजन ले रहा है, तो वो चीज़ कहाँ चलेगी, है कि नहीं। और दूसरा आपको पता होना चाहिए कि ये जो भी कॉर्पोरेट, कॉर्पोरेट का मतलब बहुत सारे लोगों का यहाँ पर इन्वॉल्वमेंट हो जाता है, तो वो कोई प्राइवेट कंपनी नहीं रही है अब कि हाँ किसी की एक का हकदार है, सेठ जी सेठ जी एक सेठ बन गए, ऐसा नहीं है। अब सबका पार्टिसिपेशन होता है वहाँ पर, राइट। और फिर उनको सबके इंटरेस्ट को ध्यान में रखते हुए डिसीजन लिए जाते हैं। जैसे आज रिलायंस की बात कर लो, मुकेश अंबानी के कितने शेयर्स हैं, 14-15% के लगभग ही हैं, बाकी लोगों के हैं। ठीक है, अमेजॉन में देख लो बड़े बड़े जो लीडर हैं, या फिर ये जो स्पेस एक्स है, टेस्ला है, ये कंपनियां हैं, इनमें इलॉन मस्क, इलॉन मस्क की कितना इन्वेस्टमेंट है, इनका स्टेक है वो इतना ही 10, 12, 13, 14, इससे ज़्यादा परसेंट नहीं है उनका हिस्सा, बाकी लोगों का है जिन्होंने इन्वेस्ट कर रखा है बहुत ज़्यादा उसमें, तो उनके इंटरेस्ट भी प्रोटेक्ट होने ज़रूरी है जिन लोगों ने विश्वास दिखाया है इस कंपनी में, किसी भी कंपनी में। ठीक है, आगे चलते हैं। फिर अगली जो न्यूज़ है वो देखो, ई श्रम पोर्टल पे रजिस्ट्रेशन 25 करोड़ के लगभग पहुंच चुके हैं। तो इसमें देखो जो भी माइग्रेंट वर्कर्स को क्राइसिस का सामना करना पड़ा था, उस क्राइसिस को हैंडल करने के लिए कि हमारे पास में लेबर्स का डेटा अवेलेबल होना चाहिए, तो उसके लिए देखो सरकार ने ई श्रम पोर्टल लॉन्च किया था, जिससे कि रजिस्ट्रेशन टाइम टू टाइम हो सके और पता पड़े कि कितने लोग किस शहर में काम कर रहे हैं और कहाँ से आए हैं वो लोग, ठीक है ना। ऐसे में इसके अलावा प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन पेंशन स्कीम वो भी लॉन्च कर रखी है, तो इस पेंशन स्कीम के बारे में एक बार आप ज़रूर पढ़ोगे, ठीक है ना।
इसके आगे अगर हम देखें, उमंग प्लेटफॉर्म गवर्नमेंट की एक एप्लीकेशन चलती है, ठीक है ना, उससे भी लिंक कर रखा है ई श्रम पोर्टल को। इस उमंग प्लेटफॉर्म से भी ये उमंग प्लेटफॉर्म तो एक सेंट्रलाइज्ड अम्ब्रेला ऐप है, जैसे यहाँ पे इसको डाउनलोड करोगे ना तो पता पड़ेगा आप कितने ही एनरोलमेंट देखते हो, कितनी स्कीम्स की फैसिलिटी वहाँ पर अवेलेबल होती है, ठीक है ना। तो ये चीज़ें बताई जा रही है। इस, इसमें जो भी नाम आ रहा है उनके बारे में आपको एक बार थोड़ा थोड़ा बेसिक जानना ज़रूरी है। उमंग ऐप के बारे में, ई श्रम पोर्टल का तो खैर पता पड़ ही गया। एक ये प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना P M S Y M pension scheme, इसके बारे में भी आपको थोड़ा पढ़ना है। इसके आगे अगर हम देखें, जो एक्सपोर्टर्स हैं वो ये डिमांड कर रहे हैं कि देखो रशिया पे सैंक्शंस तो लगा दिए हैं वेस्टर्न कंट्रीज़ ने, पर हमें तो रशिया के साथ ट्रेड करना है, तो क्यों ना हम रुपी और रुबल, रशियन करेंसी और हमारी करेंसी में ही ट्रेड करना शुरू कर दें। क्योंकि आज अगर हम देखें तो इंडिया से फार्मास्यूटिकल्स का एक्सपोर्ट बहुत ज़्यादा होता है और हम इंपोर्ट भी कर लेंगे रशिया से जो भी हमारे क्रूड ऑयल की इनकी डिमांड है वो। तो जो एक्सपोर्ट ऑर्गेनाइजेशन के लीडर्स हैं, जैसे यहाँ पर Indian export federation of Indian export organisation F I E O, उनके लीडर्स ने अभी बातचीत की है गवर्नमेंट से कि भाई कैसे भी करके रशिया यूक्रेन Conflict के चलते रशिया पे जो सैंक्शंस लगे हैं वो हमारे ट्रेड पर इम्पैक्ट ना डाले, इसके लिए हमें ये व्यवस्था कर लेनी चाहिए। देखो यूएसएसआर के टाइम पे तो ये व्यवस्था हुआ करती थी कि जब हम रुपी और रुबल में ट्रेड किया करते थे, ठीक है, पर यूएसएसआर डिसइंटीग्रेशन के बाद में फिर रशिया खुद वेस्टर्न कंट्रीज़ की तरफ जाने लग गया था, तो उस टाइम पे फिर ट्रेड को रोकना पड़ गया था, ठीक है। तभी तो ये वो बहुत सारे क्राइसिस जिनकी वजह से हमारा बैलेंस ऑफ पेमेंट क्राइसिस आया था ना, उनमें से एक क्राइसिस ये भी था यूएसएसआर का डिसइंटीग्रेशन, और उसकी वजह से हमें कहीं ना कहीं जो दूस ये वेस्टर्न गल्फ कंट्रीज़ हैं उन पे डिपेंड होना पड़ा था, या फिर हमें इंटरनेशनल ट्रेड में बहुत ज़्यादा मुश्किलें होने लग गई थी। इसलिए फिर आईएमएफ वर्ल्ड बैंक के पास गए कि भाई हमें पैसा दो, फिर हम सोना रख करके उधार लेकर के पैसा आए, वो बात ठीक है कि हमने वापस कर दिया था। आज जिस तरीके से गोल्ड लोन का ट्रेंड है ना, उसी तरीके से गोल्ड लोन लिया था हमने 1991 में, तब उस टाइम पे कंडीशन रखी थी हमारे ऊपर, एलपी, एलपीजी पॉलिसी लेकर के आओ भाई, आपकी इकोनॉमी को लिबरलाइज करो, प्राइवेट सेक्टर को ओपन करो और जो ग्लोबल इकोनॉमी है उसके साथ इंटीग्रेट करो अपनी इकोनॉमी को। आप आइसोलेट आइसोलेट नहीं रह सकते और कह सकते ना प्रोटेक्शनिज्म की बेसिस पे आप काम नहीं कर सकते। ऐसी कंडीशंस हमारे ऊपर इम्पोज की गई थी ब्रेटन वुड्स इंस्टीट्यूशंस के द्वारा, ठीक है ना। ये आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक को ब्रेटन वुड्स ट्विंस बोला जाता है, ठीक है। इसके आगे अगर देखें, इसके अलावा देख सकते हो लगातार पैसा निकल रहा है इंडियन मार्केट से, तो रुपया क्रैश कर रहा है, क्रूड ऑयल लगातार बढ़ रहा है और यील्ड भी स्पाइक हो रहा है। इसका मतलब ये कि गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ में लोग अब ज़्यादा इन्वेस्ट कर रहे हैं, मतलब ये मतलब एक अट्रैक्शन दिखा रहे हैं, अब वो गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ में भी आप देखो बॉन्ड मार्केट मेनली कैसे, इक्विटी मार्केट का मतलब तो होता है शेयर्स में। अब शेयर से लोग पैसा निकाल रहे हैं तो जो कंपनीज है उनके शेयर हो रहे हैं डाउन, उनकी वैल्यू डाउन हो रही है क्योंकि फॉरेनर्स पैसा निकाल रहे हैं तो कंपनी की टोटल वर्थ है वो तो डाउन जाएगी ना। तो उससे क्या हो गया, उस कंपनी के पूरा एक इम्पैक्ट ऐसा आ रहा है कि उसके खुद के शेयर्स डाउन हो रहे हैं। इंटरनेशनल मार्केट में आपको पता है मंदी चल रही है अभी, और ये वॉर की वजह से तो कुछ ज़्यादा हो गया। फिर उसके बाद में जो लोकल्स हैं उन्होंने थोड़ी बहुत थोड़ी बहुत लाज बचा रखी है, पर जो इक्विटी में एक तो इन्वेस्टमेंट हो शेयर्स में, उसकी बजाय अब उधारी वाला जो मार्केट है ना, डेट मार्केट, बॉन्ड्स में ज़्यादा इन्वेस्ट कर रहे हैं लोग, जो कि पहले से ही ट्रेंड चल रहा था। और बॉन्ड में इन्वेस्ट करना थोड़ा सा मुश्किल है, कारण कि जो 10 साल के लिए जो गवर्नमेंट सिक्योरिटी रिलीज़ की जाती है ना, उस पर गवर्नमेंट को ब्याज भी देना पड़ता है, कुछ रिटर्न भी देना पड़ता है अगर पब्लिक से पैसा उठाती है। तो ऐसे में यील्ड भी बढ़ रही है उन बॉन्ड्स की, जो कि नुकसानदायक है, ठीक है, क्योंकि सरकार के ऊपर बोझ आएगा भाई, सीधी सी बात है, ब्याज ज़्यादा देना पड़ेगा, ठीक है। इसके अलावा हमारे जो कॉमर्स मिनिस्टर हैं उन्होंने ये कहा कि बांग्लादेश के साथ में भी हम सी सी ई पी ए आने वाले टाइम पे हम जल्दी ही और एडवांस करेंगे और उसको एक्सपेंड करेंगे, ठीक। मतलब बांग्लादेश के साथ में भी हम फ्री ट्रेड एग्रीमेंट पे काम करने की एफर्ट्स कर रहे हैं, ठीक है। अभी अगर बांग्लादेश और इंडिया के बीच में अगर बायलैटरल ट्रेड की बात करें तो हम जितना एक्सपोर्ट करते हैं ना, उसका 3.3% तो बांग्लादेश को एक्सपोर्ट करते हैं, जिसकी वर्थ है लगभग 9.7 बिलियन डॉलर्स। जो बांग्लादेश से हम इंपोर्ट करते हैं वो टोटल इंपोर्ट का 0.3% है, वो लगभग है 1.3 बिलियन डॉलर्स। इसका मतलब हमारा ट्रेड सरप्लस है बांग्लादेश के साथ में। तो ऐसे में और एंगेजमेंट करने की बात की जा रही है। इसके आगे जब से ये लोन अवेलेबिलिटी थोड़ी ईजी ईजी कंडीशन पे होने लगी है ना, तो उसका फ़ायदा ये है कि और विमेन जो है उन्होंने ज़्यादा घर और होम लोन लिया, ऑटो लोन लिया है, ठीक है, होम लोन और ऑटो लोन ज़्यादा लिया है। इसका मतलब क्या हो गया कि एक आप देख सकते हो कि जेंडर बेस्ड जो एक्सक्लूजन था उसको हम बहुत हद तक कवर करने की तरफ आगे बढ़ रहे हैं, ठीक है। फाइनेंशियल इंक्लूजन का मतलब क्या होता है कि भाई आप जो फॉर्मल इकोनॉमिक सेक्टर है उनमें आप पार्टिसिपेट करो, वही चीज़ यहाँ पे देखने को मिल रही है। तो ऐसे में यही चीज़ें हैं मेन मेन तो जो हमने देख ली है, ठीक है। Thank you very much for watching this video.